हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं जो है आप सभी के लिए एक कप सूजी से पचास पापड़ बनाने की रेसिपी लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट और यम्मी लगता है। तो देखिए कितना प्यारा सा जस्ट डबल फूल करके हो जा रहा है। फ्रेंड्स, यकीन मानिए खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट है। मुँह में डालने पर तुरंत ही घुल जाने वाला ये पापड़ हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब देख लेते हैं इन्हें कैसे बनाना है। आप सब भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए कितना खस्ता और कुरकुरा बनके ये तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक कप सूजी यानी एक कटोरी सूजी लिया है, थोड़ा सा खाली है कटोरी, और बारीक कटा हुआ हरी धनिया का पत्ती और लाल कुटी मिर्च, स्वाद से थोड़ा सा कम नमक और तीन चुटकी के करीब हमने यहाँ पर ले लिया है खाने वाला सोडा, जो कि अगर सोडे की जगह पर आपके पास पापड़ खार है तो और अच्छा है, उसे आप यूज करिए। अगर पापड़ खार नहीं है तो आप खाने वाला सोडा यूज कर सकते हैं। अभी हमारे पास नहीं है तो हम खाने वाले सोडा से ही काम चला लेते हैं। तो देख सकते हैं कितना हमने लिया है सोडा। ऐसे चुटकी में पकड़ेंगे तो तीन चुटकी के करीब ये है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कढ़ाई, जिसे गैस पर रख दिया है, गैस भी ऑन कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने वही कटोरी लिया है जिस कटोरी से हमने सूजी लिया है। तो सेम मेजर का मतलब बर्तन चाहिए हमें, कटोरी या कप कोई भी ले सकते हैं। तो उसी कटोरी से हमने यहाँ पर चार कटोरी पहले पानी लिया, एक कटोरी बाद में फिर से बढ़ा रहे हैं, तो यानी टोटल पाँच कटोरी पानी हो गया। एक कटोरी सूजी था हमारा, पाँच कटोरी पानी है। अब इस पानी को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। उसके बाद इसमें हम जो नमक लिए थे वो, सोडा और ये लाल मिर्च का पाउडर यानी कुटी हुई, और यहाँ पर धनिया का पत्ता, सभी को डाल करके हम गर्म कर लेंगे। फ्रेंड्स जीरा को मैंने वहाँ पर नहीं बताया था, मिस हो गया था, तो एक चम्मच इसमें हम जीरा भी ले रहे हैं। इन सभी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। पानी हमारा लगभग अब गर्म हो चुका है। तो एक हाथ से हमें इसको चलाना है और दूसरी हाथ से सूजी को थोड़ा-थोड़ा सा गिराना है। कंटिन्यूसली हमें इसी तरह से घुमा घुमा के इसको पकाना है, नहीं तो इसमें गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो अब गैस को हम कर देंगे लो। पहले हमने हाई किया था, अब गैस को लो कर दिया है। अब लो फ्लेम पर इसके हम लगभग 10 से 15 मिनट तक आराम से पकाएंगे चलाते हुए। हमें छोड़ना नहीं है, नहीं तो इसके लम्स पड़ जाएंगे। ऐसे ही धीरे-धीरे चलाते हुए इसे हमें 15 मिनट तक आराम से पका लेना है।
तो दो तीन मिनट हो गए हैं लगभग। देखिए इसका थिकनेस आप देख सकते हैं। ऐसे अभी हमें जब ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा तो भारी लगता है, इसलिए हमें जल्दी जल्दी से हाथ चलाना है। तो अभी इसको और पकाना है हमें। तो फ्रेंड्स, हमने पंद्रह मिनट के करीब इसको पका लिए हैं हम। अब इसे हम छोड़ देंगे ऐसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए। बस यही थिकनेस हमें चाहिए थी। अब ये जब ठंडा होगा तो थोड़ा सा और थिक हो जाएगा। चलिए छोड़ देते हैं ऐसे। तो फ्रेंड्स देखिए मिश्रण हमारा काफ़ी ठंडा हो चुका है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं। कलर इसका येलो टाइप का इसलिए हो गया है कि जिस पानी में हमने इसको पकाया है उस पानी में वो जो हरी धनिया का पत्ती और जीरा डाले थे वही सब कलर छूट के ऐसे लग रहा है जैसे कि ये आलू का मिश्रण तैयार हुआ है। तो जैसे सेम हम आलू के पापड़ बनाते हैं उसी प्रोसेस में बनाना है। तो हाथ को हम थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर लेंगे, यानी घी लगा लेंगे अपने हाथों में, क्योंकि यहाँ पर तेल का यूज हमें नहीं करना है, वरना पापड़ बाद में चिपकने लगते हैं। तो ऐसे सभी बॉल्स को हमें बना करके तैयार कर लेना है। बहुत ही आराम से ये बॉल्स तैयार हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा हाथों में जब घी लगाए रहेंगे तो आराम से ये सुंदर सा बॉल बन के तैयार होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने चार बॉल को बना लिया है। ऐसे ही सारे बॉल्स को बना लेंगे। इधर से मैंने सीट भी बिछा लिया है, आटे का सीट है, इसमें हमें तेल घी कुछ भी ग्रीस नहीं करना है। जिस प्लास्टिक से हम बनाएंगे बस उसी में थोड़ा सा हम घी का यूज करेंगे, यानी उसमें लगा लेंगे। तो सारी बॉल्स हमारी बन के रेडी हो गई है। तो चलिए आगे की प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो ये हमने छोटे से प्लास्टिक लिया है, इसी में थोड़ा सा घी लगा लिए हैं। अब इस बॉल को इस पर हम रखेंगे, दूसरी तरफ से इसको हम पलट के जैसे आलू के पापड़ बनाते हैं सेम उसी तरह चकले से हम जिससे रो जिस पे रोटी बेलते हैं उसी से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, यानी दबा देंगे, और आराम से ये हमारा पापड़ गोल शेप में बनके तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा पापड़ बनके तैयार हुआ है। देख करके कोई नहीं बता सकता कि ये आलू के पापड़ हैं या सूजी के। तो देखिए प्लास्टिक को उठा लेंगे, ऐसे ही सभी पापड़ को हम अच्छे से बना लेंगे। देखिए दो पापड़ हमारे तैयार हो गए। बहुत इजी है, बहुत आसान है फ्रेंड्स इसे बनाना।
खाने में तो बहुत ही अच्छा टेस्ट है। तो लीजिए, हमने सभी पापड़ को अच्छे से बना लीजिए बना लिया है। तो देखिए, पापड़ तैयार हो गए हैं बनके। अब इन्हें हम छोड़ देते हैं सूखने के लिए। तो फ्रेंड्स, सूजी के पापड़ एक ही दिन में सूख जाते हैं आराम से। तो देखिए, शाम का टाइम है, बहुत अच्छे से पापड़ ये सूख चुके हैं। अब इन्हें हम तल कर के भी आपको दिखा देते हैं। तो एक कप सूजी से लगभग फ्रेंड्स पचास पापड़ हमारे बन कर के तैयार हुए हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई को चढ़ा दिया है, कढ़ाई भी गर्म हो गई है। अब इन्हें हम तलते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आज का ये रेसिपी हमारा एक कप सूजी से पचास पापड़ बनाने का रेसिपी पसंद आया तो इस वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो आप देख पा रहे होंगे कितने अच्छे से पापड़ हमारे जस्ट डबल हो रहे हैं फूल करके। यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में भी ये तुरंत मुंह में डालने पर घुल जाते हैं। तो देखिए कितना प्यारा सा पापड़ हमारा तल के तैयार हो गया है। आइए इन्हें हम तोड़ करके दिखाते हैं। तो देखिए कितना क्रंची और खस्ता पापड़ हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो आप भी एक बार बनाइए फ्रेंड्स, खाइए और इंजॉय कीजिए।